आज के वीडियो का टॉपिक है subscribe new Thinkific students to Mailchimp. आज मैं आपको ऐसा automation सिखाऊंगा जिसमें आप अपने thinkific के अंदर जो न्यू यूज़र क्रिएट हो रहे हैं उन्हें आप एज अ मेंबर ऐड करवा सकते हैं अपने mailchimp में। जी हाँ, मतलब कि जो आपके स्टूडेंट्स हैं वो as a member as a contact create हो जाएंगे आपके mailchimp अकाउंट के अंदर। तो कैसे होंगे? एक automation के थ्रू होंगे जो हम सेट करेंगे thinkific और mailchimp के बीच में with the help of Pabbly Connect. Process जाननी है तो बने रहिए इसी वीडियो में। ओके, सबसे पहले अपने ब्राउज़र में टाइप करेंगे P A double B L Y Pabbly dot com. सामने आ जाएगी ऑफिशियल वेबसाइट। क्लिक करेंगे साइन अप फ्री पे अपना अकाउंट फ्री में बनाने के लिए। मैं ऑलरेडी अपना फ्री अकाउंट बना चुका हूँ, that's why मैं क्लिक करूँगा साइन इन पे। फर्स्ट ऑप्शन आएगा Pabbly Connect का, क्लिक करूँगा एक्सेस now पर। Then open हो जाएगा Pabbly Connect का डैशबोर्ड। क्रिएट वर्कफ्लो पे क्लिक करके अपने वर्कफ्लो को एक नाम दे दूंगा। मैं एक सिंपल सा नाम दे देता हूँ thinkific to thinkific to Mailchimp. ठीक है, मैंने नाम दे दिया thinkific to Mailchimp. आप चाहें तो कुछ और नाम दे सकते हैं। एक बात बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में। वर्कफ्लो को नाम दिया, मेरे सामने दो विंडोज़ आ गई, ट्रिगर और एक्शन की। दोनों ही काफ़ी इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं इंटीग्रेशन में। Trigger means when this happens, जब भी ऐसा हो। एक्शन मीन्स do this, ऐसा कर दो। टॉपिक क्या है मेरा, मैं चाहता हूं कि मेरे thinkific के अकाउंट में जब भी कोई न्यू यूज़र क्रिएट हो तो ऑटोमेटिकली वो user as a subscriber create हो जाए, एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाए मेरे mailchimp के अकाउंट में। तो ऐसा automation सेट करने के लिए मुझे अपनी ट्रिगर एप्लीकेशन में सबसे पहले चूज़ करना होगा thinkific को। सर्च किया, चूज़ कर लिया thinkific को। Then trigger event में मैं चूज़ करूँगा न्यू यूज़र को। Then webhook दिया है Pabbly Connect ने, कॉपी करूंगा और नीचे दिए गए इंस्ट्रक्शंस को फॉलो करते हुए इंटीग्रेट कर दूंगा अपने thinkific के अकाउंट को Pabbly Connect से। इंटीग्रेट करने के लिए चलना होगा मुझे अपने thinkific के अकाउंट पे, क्लिक करना होगा सेटिंग्स पे। सेटिंग्स पे जाने के बाद एक न्यू पेज ओपन होगा, जैसा कि आप लोग देख रहे हैं लोड हो रहा है। Then उसके बाद मुझे क्लिक करना है कोड एंड एनालिटिक्स पे। ओके, then उसके बाद यहाँ पे आप देख पा रहे हैं साइट कोड बता रहा है, यहाँ पे हमें क्लिक करना है वेबहुक्स के ऊपर। ओके, वेबहुक्स पे क्लिक करेंगे। Then उसके बाद वेबहुक्स पे क्लिक करने के बाद हमें यहाँ पे वेबहुक्स का ऑप्शन है, यहाँ पे जाएंगे। ओके, वेबहुक्स पे जाने के बाद न्यू वेबहुक पे क्लिक करके एक न्यू वेबहुक क्रिएट करेंगे जिसका मॉडल हम सेलेक्ट करेंगे यूज़र और टॉपिक हम सेलेक्ट करेंगे user sign up. Okay, then उसके बाद टारगेट यूआरएल के अंदर हमें क्या करना है, जो Pabbly Connect ने वेबहुक यूआरएल दिया उसको कॉपी करना है और सिंपली यहाँ पे आके कर देना है पेस्ट, सिंपल। Then click करना है सेव पर। सेव पर क्लिक करने के बाद आपकी वेबहुक सक्सेसफुली ऐड हो जाएगी और कनेक्शन आपका प्रॉपर हो जाएगा Pabbly Connect का किससे, Thinkific से। अब जब भी कोई न्यू यूज़र क्रिएट होगा thinkific के अंदर तो Pabbly Connect उसकी डिटेल्स यहाँ पे अपने पास कैप्चर कर लेगा। जैसा कि यहाँ पे दिया हुआ है कि एक टेस्ट हमें करना होगा, चेक करना होगा कि सही से रन कर रहा है या नहीं। तो हम एज अ यूज़र चलते हैं और हमारे साइट पे जाके साइन अप करते हैं। इनकॉग्निटो विंडो पे मैंने ओपन करके रखा है अपना साइट, है ना। वहाँ पे एज अ यूज़र मैं जो है साइन अप करता हूँ और चेक करूँगा कि डिटेल्स जो है वहाँ पे रिसीव होती हैं कि नहीं। तो मान लीजिए मैं कोई यूज़र हूँ, साइट देख रहा हूँ और यहाँ पे मुझे एम बी कोर्स ये ख़रीदना है जो कि फ्री है। ओके, तो मैं इसको ओपन कर लेता हूँ, then enrol free पे क्लिक करता हूँ। तो जैसे ही इनरोल फ्री पे क्लिक करूँगा ये मुझसे डिटेल्स मांगेगा। तो मान लीजिए मेरा नाम है डेमो टू टू और लास्ट नेम है नेम वन वन, ठीक है। और जो मेरा ईमेल एड्रेस है वो है demo at the rate one one Pabbly tutes dot com. Okay, ये मेरा ईमेल एड्रेस है, है ना। डेमो वन वन आगे है, सॉरी, सिंपल। Then password यहाँ पे मैं अपना ऐड कर देता हूँ और उसके बाद रैंडम पासवर्ड मैंने यहाँ पे जो भी मुझे रखना था अपने अकाउंट का वो रख दिया है। फ़ोन नंबर यहाँ पे मैं ऐड कर देता हूँ। ओके, ये मैंने फ़ोन नंबर ऐड कर दिया। Then sign up पे क्लिक करूँगा। ओके, सो साइन अप पे क्लिक करने के बाद जैसा कि आप लोग देख रहे हैं सक्सेसफुली इनरोल हो गए हम कोर्स के अंदर। चल के चेक करते हैं Pabbly Connect ने फॉर्म सबमिशन से रिलेटेड डिटेल्स कैप्चर की कि नहीं। यस, यहाँ पे रिस्पॉन्स रिसीव्ड हो गया है न्यू साइन अप का। जैसा मैंने लास्ट नेम दिया था मेरे सामने, जैसा फर्स्ट नेम दिया था, सा ईमेल एड्रेस था, फ़ोन नंबर था, सब एकदम परफेक्टली यहाँ पे रिसीव हो गया है। कनेक्शन मतलब एकदम प्रॉपर वर्क कर रहा है thinkific और Pabbly Connect के बीच में। अब मैं चाहता हूँ जिन्होंने साइन अप किया है, जिनका नाम है demo two two name one one, वो as a contact as a subscriber create हो किसमें, मेरे mailchimp के अकाउंट में। तो ऐसा करने के लिए पहले तो मैं आपको अपना mailchimp का अकाउंट लॉगिन करके बता देता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं यहाँ पे मैंने अपना mailchimp का अकाउंट लॉगिन कर लिया है। आप भी कनेक्शन करने से पहले मेक श्योर करना कि अपना अकाउंट लॉगिन कर लेना। यहाँ पे मैंने कॉन्टैक्ट लिस्ट ओपन करके रखी है, जैसे कि आप देख रहे हैं यहाँ पे कुछ कॉन्टैक्ट्स मौजूद हैं। चलिए आ जाता हूँ वापस Pabbly Connect पे, है ना। और यहाँ पे नीचे आके अब मैं अपनी एक्शन स्टेप में एक्शन एप्लीकेशन चूज़ करूँगा क्या, Mailchimp. ओके, क्योंकि Mailchimp में मैं चाहता हूँ सब्सक्राइबर क्रिएट हो जब भी कोई न्यू यूज़र क्रिएट हो किसमें, thinkific में। Then action event पे मैं आऊँगा और चूज़ करूँगा, यहाँ पे ऑप्शन है add new member with custom fields का, और भी नीचे कई सारे ऑप्शन हैं, हम चेक कर लेते हैं, है ना। तो यहाँ पे हम जो है चूज़ करेंगे add new member with custom fields को, है ना। यहाँ पे मैंने चूज़ कर लिया इसको। Then connect पे क्लिक करूँगा कनेक्शन के लिए। Then एक न्यू कनेक्शन पे, एक न्यू कनेक्शन के लिए टोकन और डेटा सेंटर चाहिए, दोनों कहाँ से मिलेंगे मैं बताता हूँ आपको। चलना होगा अपने Mailchimp के अकाउंट पे, है ना। ये आ गया Mailchimp का अकाउंट। प्रोफाइल आइकन पे क्लिक करो, चलो प्रोफाइल पे। प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे एक्स्ट्रास का ऑप्शन आएगा, उसके अंदर एपीआई कीज़ है, उस पर क्लिक करो तो आपको टोकन मिल जाएगा। एपीआई कीज़ यहाँ पे आप नीचे स्क्रॉल करोगे तो कई सारी एपीआई कीज़ जैसा कि आप लोग देख रहे हैं मैंने क्रिएट करके रखी है यहाँ पे, है ना। तो यहाँ पे क्या होगा, एक आध एपीआई की मेरे को रिवोक करनी होगी शायद, क्योंकि मैंने कई सारी एपीआई कीज़ क्रिएट करके रखी हैं, जिससे कि क्या होगा, वहाँ पे जो लिमिट है वो रीच हो जाएगी, ठीक है। तो एक आध मैं डिलीट कर देता हूँ। तो जैसा कि आप लोग देख रहे हैं लोड हो रहा है, यहाँ पे मैंने डिलीट कर दिया है। ओके, सो यहाँ पे रिवोक हो गई है वो एपीआई की। अब हमें नीचे स्क्रॉल करके क्या करना है, क्रिएट न्यू की पे क्लिक करके एक न्यू की क्रिएट कर देना है, जिसको मैं एक सिंपल सा नाम दे देता हूँ थिंक, है ना, थिंक, बस ये नाम दे दिया थिन मैंने, है ना, कुछ भी नाम दे सकते हैं आप, नो प्रॉब्लम, ठीक है। तो यहाँ पे मैंने नाम दे दिया है। मैंने यहाँ से कॉपी कर लेता हूँ इस एपीआई की को और वापस आता हूँ Pabbly Connect पर, टोकन पे पेस्ट कर देता हूँ, सिंपल। Then अब यहाँ पे आपको चाहिए डेटा सेंटर। तो डेटा सेंटर क्या होगा, जो आपकी लिंक होगी ना उसके आखिरी में जो यूएस लिखा होगा, यूएस वाला पार्ट जो होगा वो कॉपी करके आपको डेटा सेंटर के अंदर पेस्ट कर देना है। मेरा यूएस सिक्स है, आपका कुछ और हो सकता है, देख लेना, यूएस नाइनटीन हो सकता है, ट्वेल्व हो सकता है, फोर्टीन हो सकता है, अपने अकॉर्डिंग चेक कर लेना, ठीक है। सेव पे क्लिक करूँगा तो कनेक्शन सक्सेसफुली हो जाएगा। Then यहाँ से ऑडियंस लिस्ट सेलेक्ट हो गई है। अब जिसको भी एज अ कॉन्टैक्ट क्रिएट कर रहे हैं उसका ईमेल एड्रेस यहाँ पे हमें मैप करना है। मैप करना एक टेक्निक है जिसमें हम हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का डेटा एक्शन एप्लीकेशन में ऐड कर सकते हैं। तो ईमेल एड्रेस, नाम वगैरह ये सारी डिटेल्स पहले ही हमें ऊपर जो है रिसीव हो चुकी हैं, जैसे कि आप देख रहे हैं। तो इन डिटेल्स को हम इन ब्लैंक फील्ड में ऐड करेंगे। करेंगे ब्लैंक फील्ड पे क्लिक, नीचे ऑप्शन आएगा हमारी ट्रिगर एप्लीकेशन का, thinkific का, तो उस पर क्लिक करेंगे, सारा डेटा ओपन हो जाएगा। यहाँ पे ईमेल एड्रेस फाइंड करेंगे, ये रहा ईमेल, क्लिक करके ऐड कर देंगे। जो प्रोसेस मैंने अभी करी इसी को मैपिंग कहते हैं। जितनी ईजी और सिंपल है उतनी ही इंपॉर्टेंट है। क्यों है? क्योंकि नेक्स्ट टाइम जब कोई जो है न्यू पर्सन आएगा और वो एज अ यूज़र क्रिएट होगा, साइन अप करेगा हमारे thinkific के अकाउंट में, तो उसका ईमेल एड्रेस डिफरेंट होगा। हर यूज़र का ईमेल एड्रेस डिफरेंट होगा, तो वो चेंज होगा, ऑटोमेटिकली चेंज होके वो यहाँ पे अपडेट होता जाएगा, क्योंकि ये डेटा हमने यहाँ पे अभी मैप किया है। मैप करने से डेटा ऑटोमेटिकली फिल हो जाता है। That's why mapping is important, ठीक है। स्टेटस ऑफ the subscriber जो है मुझे सब्सक्राइब रखना है, आप अपने अकॉर्डिंग चेंज कर सकते हैं, है ना। बाकी की डिटेल्स स्किप करते हुए यहाँ पे मैं फर्स्ट नेम जो है मैप कर दूंगा, thinkific पे जाऊंगा, नीचे स्क्रॉल करूंगा, ये तो लास्ट नेम है, ये रहा फर्स्ट नेम, मैप कर दिया। Then इसी तरह से जेंडर यहाँ पे मैं मैप कर दूंगा, अगर है तो, नहीं है तो स्किप कर देंगे। लास्ट नेम मैप कर देंगे, तो लास्ट नेम ये मिल गया, नेम इलेवन मैप कर दिया। मोबाइल नंबर अगर है तो वो मैप कर देंगे। ओके, तो यहाँ पे हम thinkific पे जाएंगे, हमारे पास मोबाइल नंबर है, ये क्लिक करके मैप कर दिया। अब हम क्लिक करेंगे सेव एंड सेंड टेस्ट रिक्वेस्ट पे, तो आप देख पाएंगे कि mailchimp की कॉन्टैक्ट लिस्ट के अंदर एक कॉन्टैक्ट क्रिएट हो जाएगा डेमो 22 के नाम से, वो सॉरी डेमो 22 नेम 11 के नाम से, जिसका ईमेल एड्रेस है डेमो इलेवन पैबलीट्यूट्स डॉट कॉम और जिसका मोबाइल नंबर ये है। तो इसकी प्रेजेंस बता रही है कि हमारा automation सेट हो गया है। जस्ट हमें अब हमें नीचे आके सेव पे क्लिक कर देना है और अब हमें कुछ भी करने की ज़रूरत नहीं है। ये पूरी प्रोसेस अब ऑटोमेटिकली होगी। क्या होगा, जब भी thinkific के अंदर कोई न्यू यूज़र क्रिएट होगा तो ऑटोमेटिकली वो एज आ Member as a contact create हो जाएगा Mailchimp के अंदर बिना आपकी और मेरी इन्वॉल्वमेंट के। और जब तक ये वर्कफ्लो ऑन है ये प्रोसेस इंस्टेंटली और ऑटोमेटिकली होती ही रहेगी। जाते जाते एक बात फिर से बता देता हूँ, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको एक लिंक मिल जाएगा जो कि होगा इसी वर्कफ्लो का। आपको जाना है, उस लिंक पे क्लिक करना है और आप भी मेरा बनाया ये सेम वर्कफ्लो यूज़ कर पाओगे अपने अकाउंट में, वो भी एकदम फ्री में।
अगर आपको इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी डाउट आता है या फिर आपके कुछ क्वेश्चंस होते हैं या फिर आप मुझसे या मेरी टीम से बात करना चाहते हैं तो यहाँ दी गई लिंक पे, जैसा कि आप देख रहे हैं pabbly फॉर्म का यहाँ पे लिंक दिया हुआ है, यहाँ पे आप अपने क्वेश्चंस, क्वेरीज जो भी आपको पूछना है वो आप पूछ सकते हैं। सेकंड थिंग, अगर आपको Pabbly Connect की प्राइस जाननी है तो इस लिंक पे जाके चेक कीजिए। और सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट पार्ट, अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक करना मत भूलेगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना भी मत भूलिएगा। Thank you.